सो गाइस, आज की इस वीडियो में बात करेंगे realme की तरफ से 9 सितंबर को इंडिया में लॉन्च होने वाले एक और न्यू 5G स्मार्टफोन की। और ये स्मार्टफोन काफ़ी फास्टेस्ट चिपसेट के साथ लॉन्च किया जाएगा कल यानी कि 9 सितंबर को। सो गाइस, हम बात कर रहे हैं Realme Narzo 70 turbo 5G smartphone की और ये स्मार्टफोन आपको कल से इंडियन मार्केट के अंदर देखने को मिलेगा। सो गाइस, आज बात करने वाले हैं Realme Narzo 70 turbo 5G smartphone के कंफर्म स्पेसिफिकेशन और लीक्स प्राइस की। सो गाइस, बने रहिए वीडियो में एंड तक। सबसे पहले बात करते हैं फ़ोन के बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइन की। तो मिडिल का फ्रेम आपको प्लास्टिक का देखने को मिलेगा, प्लास्टिक के बैक के साथ डुअल टोन डिज़ाइन देखने को मिलेगा। येलो एंड ब्लैक कलर काफ़ी फेमस होने वाला है यहाँ पर। एंड फ्रंट में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की प्रोडक्शन देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आपको बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पर आपको डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से कोई शिकायत नहीं आने वाली है। सो गाइस, अब बात कर लेते हैं फ़ोन के डिस्प्ले की। डिस्प्ले मिलेगी आपको 6.67 इंचेस की एक फुल एच डी प्लस वाले रेजोल्यूशन के साथ एक सुपर एमो डिस्प्ले, वो भी 120 गीगाहर्ट्ज़ के स्मूथ हाई रिफ्रेश रेट के साथ। और यहाँ पर मिलने वाली आपको एकदम फ्लैट डिस्प्ले, जी हाँ फ्लैट डिस्प्ले के साथ लॉन्च किया जाएगा Realme Narzo 70 turbo 5G smartphone. यहाँ पर आपको डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाएगी। कंटेंट वॉचिंग हो चाहे गेमिंग हो, यहाँ पर आपको शिकायत नहीं आने वाली। एच डी आर टेन प्लस की सर्टिफिकेशन मिल जाएगी, वाइड वन एल वन की सर्टिफिकेशन मिल जाएगी। तो डिस्प्ले से बेफिक्र रहिए। यहाँ पर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर की सपोर्ट एंड फेस अनलॉक की सिक्योरिटी देखने को मिलेगी। तो डिस्प्ले से आप बेफिक्र रहिए। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो लेटेस्ट एंड वर्जन 14 और Realme UI 5.0 वर्जन के साथ लॉन्च किया जाएगा इस फ़ोन को। तो यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर में कोई भी शिकायत नहीं आने वाली। सो गाइस, अब बात करते हैं फ़ोन के मेन पार्ट यानी कि उसकी परफॉर्मेंस की। बट उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पर आपको मेडटेक की तरफ से एक powerful gaming chipset MediaTek Dimensity 7300 energy वाली चिपसेट देखने को मिलेगी, जो कि फोर नैनोमीटर फैब्रिक से बनी हुई है और काफ़ी फास्टेस्ट चिपसेट है। यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस में कोई भी शिकायत नहीं आने वाली। एंड 2.5 गीगाहर्ट्ज़ की मैक्सिमम पीक क्लॉक स्पीड मिलेगी आपको सीपी परफॉर्मेंस के मामले में। तो यहाँ पर आपको गेमिंग में कोई भी शिकायत नहीं आने वाली। और हीटिंग इशू को कम करने के लिए यहाँ पर आपको लिक्विड कूलिंग सिस्टम भी देखने को मिलेगा हीटिंग इश्यू को कम करने के लिए। तो यहाँ पर आप परफॉर्मेंस से बेफिक्र रहिए। सो गाइस, अब बात कर लेते हैं कैमरा सेटअप की। तो ट्रिपल लेयर कैमरा का सेटअप देखने को मिलेगा। 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर होगा और यहाँ पर आपको ई आई एस की सपोर्ट देखने को मिलेगी, ओ I S की सपोर्ट देखने को नहीं मिलने वाली। एंड 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस देखने को मिलेगा, जहां पर आप 1080 पिक्सल पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। ओवरऑल फ़ोन का कैमरा यहां पर डिसेंट देखने को मिलने वाला है। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो पंच होल के साथ मिलेगा 60।
मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर, जहां पर आप 1080 पिक्सल पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। ओवरऑल फ़ोन का कैमरा डिसेंट देखने को मिलने वाला है। अब बात करते हैं फ़ोन के बैटरी डिपार्टमेंट की, तो यहाँ पर मिलेगी आपको 5000 एम एच की बैटरी और बैटरी को चार्ज करने के लिए 45 वाट वायर चार्जिंग की support and 45 watt fast charger आपको इनबॉक्स देखने को मिलेगा फ़ोन के साथ and USB type C port मिल जाएगा आपको चार्जिंग के लिए। तो बैटरी डिपार्टमेंट से भी आपको कोई शिकायत नहीं मिलेगी। बात करेंगे फ़ोन के वेरिएंट की, तो तीन वेरिएंट में देखने को मिलेगा six G B one twenty eight G B, eight G B one twenty eight G B and eight G B two fifty six G B. तो ये तीन वेरिएंट देखने को मिल सकते हैं। अगर बात करें फ़ोन में स्टीरियो स्पीकर की, तो डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलेंगे हाई रेजिस्टेंट ऑडियो सर्टिफिकेशन के साथ और इस फ़ोन के अंदर आपको three point five M audio jack भी देखने को मिलने वाला है। सो गाइस, अब बात करते हैं फ़ोन की प्राइसिंग की, तो प्राइसिंग इसके जो लीक्स हुई हैं वो ट्वेंटी थाउजेंड में देखने को मिलेगा, जो इसका बेस वेरिएंट इंडिया में लॉन्च किया जाएगा। सो गाइस, ये थे Realme Narzo 70 turbo 5G smartphone की कंफर्म स्पेसिफिकेशन और लीक्स प्राइस। और ये स्मार्टफोन आपको कल यानी कि 9 सितंबर को ऑफिशियल देखने को मिलेगा realme की तरफ से। सो गाइस, आज के इस वीडियो में इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you watching this video. जय हिंद।